Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम इस video में बात करेंगे CG scholarship में फॉर्म भरने के बाद आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने कॉलेज में जमा करना है और इनकम लिमिट क्या है S T S C O B C की। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, the hard copy of online form along with all required document is to be submitted to undersigned from this. यहाँ पे आप लोगों को जो आप फॉर्म भर रहे हैं उसका प्रिंट आउट निकाल के सबमिट करना है। पहली चीज़ तो ये ज़रूरी है कि आपको प्रिंट आउट निकाल के जमा करना है अपने कॉलेज में। उसके साथ साथ क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, copy of permanent caste certificate, copy of permanent residential certificate, income limit जो कि कंसर्न अथॉरिटी या अथॉरिटी पर्सन बनाते हैं। ओबीसी के लिए वन लाख है, एसटी एससी के लिए टू पॉइंट फाइव लाख है इनकम लिमिट। इससे ज़्यादा अगर है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। Copy of tenth marksheet, copy of marksheet of last year exam यानी कि ट्वेल्थ क्लास का, copy of self bank account passbook जो फ्रंट पेज रहता है बैंक अकाउंट पासबुक का वो, copy of Aadhaar and copy of fee receipt of the current year यानी कि आपने जो कॉलेज में फ़ीस पे की है उसकी फ़ी रिसीप्ट। ये नाइन डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करने होंगे जब आप CG scholarship का फॉर्म जो है वो पूरा भर लेते हैं उसके बाद। लेकिन मैं ये बता दूं कि अगर आपने अभी भर लिया है तो अभी ना जमा करें, क्योंकि इसकी जमा करने की तारीख मोस्टली पंद्रह नवंबर के पंद्रह नवंबर से तीस नवंबर तक होगी कॉलेजेस में, ध्यान रखिए। CG scholarship का बता रही हूँ। CG scholarship का ये डॉक्यूमेंट्स <clears throat> आप लोगों को कॉलेज में जमा करने हैं जिस कॉलेज में आप एडमिशन ले लिए हैं या आगे चल के लेंगे। यहाँ पे ये नौ डॉक्यूमेंट्स ही लगेंगे। पहली मेन डॉक्यूमेंट्स तो आपके वही हैं जो आपने फॉर्म भरा है उसका हार्ड कॉपी, यानी कि जब आप फॉर्म भर लेंगे तो प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, तो आपको प्रिंट प्रीव्यू करके अपना पीडीएफ में सेव कर लेना है और उसी को प्रिंट आउट निकाल के जमा करना है। बाकी ये सारे डॉक्यूमेंट्स तो आपने काउंसलिंग के टाइम में यूज़ किए ही होंगे, सिर्फ इसमें नया दो चीज़ है, एक आपका बैंक अकाउंट का पासबुक का फोटोकॉपी है और एक ये फ़ी रिसिप्ट है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको कॉलेज में जमा करने होंगे।
तो आई होप इस वीडियो में आप लोगों को समझ में आया होगा income limit S T S C O B C का। अगर इससे ज़्यादा इनकम लिमिट है तो आप नहीं भर सकते। दूसरी चीज़, आपको जो ये डॉक्यूमेंट्स जमा करने हैं, ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मैंने इस वीडियो में आपको क्लियरली बता दिया है, तो ध्यान रखिए जैसे ही आपका फॉर्म कंप्लीट होता है थोड़े दिन के बाद 15 से 30 तारीख के बीच में कॉलेजेस में आप जमा कर देंगे। अब कुछ स्टूडेंट्स का डाउट था कि उनको इनरोलमेंट नंबर नहीं मिला है, तो आप अपने कॉलेज से पूछिए, क्योंकि प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन के दौरान ही एडमिशन जैसे ही आप करते हैं आपको तुरंत इनरोलमेंट नंबर मिल जाता है। तो आप लोग मांगिए फॉर्म भरने के पहले ही। तो मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोगों के लिए helpful होगा। तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.